अवसर का इंतजार मत कीजिए, मेहनत कीजिए, अवसर अपने आप खुद ब खुद मिलने लगेंगे। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे तीन अगस्त के करंट अफेयर पर। देखिए आज तीन अगस्त को इस वीडियो में टोटल हम बारह करंट अफेयर डिस्कस करेंगे और साथ ही इनके स्पेशल फैक्ट को हम पूरे डिटेल में जानेंगे। और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे पाँच क्वेश्चन पूछेंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब देने हैं। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान से करिए। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज के करंट अफेयर की PDF Link मिल जाएगी। और देखिए इस चैनल से ऐसे ही वीडियोस के ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो को लाइक करने के बाद इसको सभी व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में शेयर भी कर दीजिए ताकि और भी छात्र इस वीडियो को देखें, इससे लाभ सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर्स को। लेकिन सबसे पहले मैं बता दूं कि कल मैंने Monthly Current Affairs जुलाई का वीडियो अपलोड किया था, तो जुलाई के Monthly Current Affairs के वीडियो को आप देख लीजिएगा और उसका जो पीडीएफ है उसको भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर्स को। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कल के करंट अफेयर्स में पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। देखिए कल क्वेश्चन का पहला प्रश्न था कि ई गवर्नेंस पर बाईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो देखिए इसका आयोजन जो है मेघालय की राजधानी शिलांग में किया जाएगा। और देखिए दूसरा था कि हाल ही में किस खिलाड़ी को डोपिंग उल्लंघन के लिए भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने आठ महीने के लिए निलंबित कर दिया है? तो देखिए ये भारतीय खिलाड़ी आपके हैं पृथ्वी शाह। और तीसरा था कि किस राज्य में पाए जाने वाले मकराना के संगमरमर को विश्व विरासत यानी कि ग्लोबल हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है? तो देखिए जो आपका ये मकराना का संगमरमर है ये आपका राजस्थान में पाया जाता है। और चौथा था कि दक्षिण Asia air quality tech camp 2019 का आयोजन किस देश में किया गया? तो देखिए इसका आयोजन जो है नेपाल में हाल ही में किया गया। और पांचवा था कि मुंशी प्रेमचंद्र की जयंती जो है ये किस तिथि को मनाई गई? तो देखिए इकतीस जुलाई को जो है अभी हाल ही में मुंशी प्रेमचंद्र की जो है जयंती मनाई गई। और इनके बारे में कुछ डिटेल्स मैंने आपको बताए थे परसों के वीडियो में, तो आप परसों का वीडियो देख के जो है इसको रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से दो तीन नंबर के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। और देखिए आज के करंट अफेयर का पहला प्रश्न है कि किस व्यक्ति को केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए आपको बता दूं कि अभी हाल ही में रवि कपूर को जो है केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय के सचिव के रूप में अपॉइंट किया गया है। और दूसरा प्रश्न है कि केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय के तहत आने वाले आंतरिक व्यापार एवं उद्योग संवर्धन विभाग के नए सचिव कौन बने हैं? तो देखिए आपको बता दूं केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय के तहत आने वाले आंतरिक व्यापार एवं उद्योग संवर्धन विभाग के नए सचिव बने हैं गुरु प्रसाद महापात्र। और तीसरा प्रश्न है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स के तीसरे संस्करण का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो देखिए ये प्रश्न एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है आजकल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। देखिए आपको बता दूं कि जो आपका खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो तीसरा संस्करण है इसका आयोजन जो है दो हज़ार बीस में जो है गुवाहाटी में किया जाएगा अट्ठारह से तीस जनवरी तक। और देखिए इसका आयोजन जो है असम भारतीय ओलंपिक संघ और school games federation of India की साझेदारी के साथ जो है किया जाएगा। कहाँ पे? गुवाहाटी में। और गुवाहाटी किस राज्य में स्थित है? देखिए गुवाहाटी जो है आपका असम राज्य में स्थित है।
और देखिए कुछ और भी फैक्ट जान लीजिए जो कि एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। देखिए आपको बता दूं कि जो आपका खेलो इंडिया यूथ गेम्स है, ठीक है, तो इसके पहले संस्करण का आयोजन जो है 2018 में किया गया था नई दिल्ली में। और देखिए इसके दूसरे संस्करण का आयोजन जो है 2019 में किया गया था पुणे में। देखिए ये प्रश्न एग्जाम में खूब पूछा गया इस बार कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स के दूसरे संस्करण का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया। तो देखिए इसका आयोजन जो है महाराष्ट्र के पुणे में किया गया 2019 में, इसको आप याद रखिएगा। तो पहले संस्करण का आयोजन है 2018 में नई दिल्ली में किया गया था और दूसरे संस्करण का आयोजन जो है 2019 में पुणे में किया गया था। और जो इसका तीसरा संस्करण है इसका आयोजन जो है 18 से 30 जनवरी 2020 तक जो है असम के गुवाहाटी में किया जाएगा। इसको आप दिमाग में फिट कर लीजिए। और देखिए चौथा प्रश्न है कि वर्ष 2019 का रेमन मैग्सेसे अवार्ड किसे दिया गया। तो देखिए आपको बता दूं कि 2019 का जो रेमन मैग्सेसे अवार्ड है ये दिया गया है रवीश कुमार को। देखिए रवीश कुमार जो है ये एनडीटीवी के पत्रकार हैं, आपको पता ही होगा। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपका रमन मैग्सेसे पुरस्कार है इसके बारे में जो है एक प्रश्न एग्जाम में हर साल पूछा जाता है। तो जितने भी फैक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सभी फैक्ट मैं आपको बताऊंगा। देखिए सबसे पहले विनर का नाम आपको याद रखना है करंट ईयर का। 2019 का जो रेमन मैग्सेसे अवार्ड है ये किसको दिया गया है, एनडीटीवी के पत्रकार रवीश कुमार को। और देखिए जो आपका रेमन मैग्सेसे है, ठीक है, इसको जो है एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। तो देखिए ये प्रश्न अलग से एग्जाम में पूछा गया है कि किस पुरस्कार को जो है एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। तो जो आपका रम रेमन मैग्सेसे अवार्ड है, ठीक है, इसको एशिया का नोबेल प्राइज यानी कि एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। और देखिए जो आपका रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है ये एशिया के व्यक्तियों और संस्थाओं को उनके अपने क्षेत्र में विशेष रूप से उल्लेखनीय कार्य करने के लिए जो है प्रदान किया जाता है। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ये रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है, ठीक है, ये जो है फिलीपींस के भूतपूर्व राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की याद में जो है हर साल प्रदान किया जाता है। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ये रेमन मैग्सेसे अवार्ड है, ठीक है, इससे पहले किन किन पत्रकारों को दिया जा चुका है। देखिए रवीश कुमार जो है ऐसे छठे पत्रकार हैं जिनको ये पुरस्कार दिया गया है और इनसे पहले जो पांच पत्रकार हैं जिनको ये पुरस्कार दिया गया है उनका नाम जान लीजिए। देखिए इसके पहले अमिताभ चौधरी को 1961 में, बीजी वर्गीज को 1975 में और अरुण शौरी को 1982 में, आर के लक्ष्मण को उन्नीस सौ चौरासी में, पी साईनाथ को 2007 में ये पुरस्कार जो है मिल चुका है। और देखिए आपको बता दूं कि दो अन्य व्यक्तियों के नाम जान लीजिए, दो जो पत्रकार नहीं है जिनको ये अवार्ड मिल चुका है। देखिए अरविंद केजरीवाल को और जो भारत की पहली महिला आईपीएस ऑफिसर हैं किरण बेदी, ठीक है, इन दोनों को जो है ये अवार्ड दिया जा चुका है, ठीक है। लेकिन ये दोनों पत्रकार नहीं थे, यहाँ पे हमने केवल पत्रकारों की बात की है। रवीश कुमार ऐसे छठे पत्रकार हैं जिन्होंने रेमन मैग्सेसे अवार्ड जीता है हाल ही में। और देखिए पांचवा प्रश्न है कि बावनवीं आसियान विदेश मंत्रियों की बैठक का आयोजन जो है किस स्थान पर किया जा रहा है। तो देखिए जो आपकी बावनवीं आसियान विदेश मंत्रियों की बैठक है इसका आयोजन जो है बैंकॉक में किया जा रहा है। और देखिए जो आपका ये बावनवां आसियान विदेश मंत्रियों का बैठक है ये 29 जुलाई को स्टार्ट हुआ है और ये 3 अगस्त 2019 तक चलेगा।
और देखिए आपको बता दूं कि इस सम्मेलन में जो भारत का प्रतिनिधित्व है इसको किया भारत के केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। तो ये विशेष पॉइंट आपको याद रखना है। आपको बता दूं फिर से कि जो आपका बावनवां आसियान विदेश मंत्रियों का बैठक है ये आपका जो है बैंकॉक में किया जा रहा है और इसका आयोजन जो है स्टार्ट हुआ है उनतीस जुलाई को और ये तीन अगस्त तक जो है आपका चलेगा, यानी कि आज ये खत्म हो जाएगा। देखिए जो आपका आसियान है, ठीक है, आसियान के बारे में कई सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आप जो है ये बावनवें आसियान विदेश मंत्रियों की बैठक के बारे में याद रखिएगा। इसका आयोजन जो है बैंकॉक में किया गया। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपका आसियान है इसका पूरा नाम है association of South East Asian Nations. और देखिए आसियान में कुल दस सदस्य देश हैं और ये देश कौन कौन से हैं? देखिए पहला देश आपका है इंडोनेशिया, दूसरा थाईलैंड है, तीसरा मलेशिया है, चौथा सिंगापुर है, पांचवा फिलीपींस है, छठा वियतनाम है, सातवां ब्रुनेई है और आठवां कंबोडिया है, नौवां म्यांमार है, इसका पुराना नाम बर्मा था, और दसवां आपका लाओस है, ठीक है। और देखिए एग्जाम में एक प्रश्न और पूछा जाता है कि भारत आसियान का मेंबर है कि नहीं। तो देखिए भारत का नाम यहाँ पे कहीं दिख नहीं रहा आपको, ठीक है। तो भारत जो है आसियान का मेंबर नहीं है। और देखिए आसियान का जो मुख्यालय आपका जो है जकार्ता इंडोनेशिया में स्थित है और आसियान की स्थापना आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को की गई थी। छठा प्रश्न है कि डिज्नी के मिकी माउस को आवाज़ देने वाली दिग्गज अभिनेत्री रसी टेलर का हाल ही में निधन हो गया, उनका जन्म किस देश में हुआ था? तो देखिए रसी टेलर जो है ये अमेरिका से बिलोंग करती थी, इनका जन्म जो है अमेरिका में हुआ था, अमेरिका के मैसाचुसेट्स में चार मई उन्नीस सौ चौवालीस को। तो आपको यहाँ पे याद रखना है एक लाइन में कि डिज्नी के मिकी माउस को आवाज़ देने वाली दिग्गज अभिनेत्री रसी टेलर का हाल ही में निधन हो गया है। इनका जन्म जो है अमेरिका में हुआ था, अमेरिका के मैसाचुसेट्स में, ठीक है। तो देखिए बचपन में मेरा फेवरेट कार्टून हुआ करता था मिकी माउस और इनको हम लोग यानी कि रसी टेलर को जो है इनकी आवाज़ के लिए बहुत ही मिस करेंगे। और देखिए सातवां प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में सेव ग्रीन स्टे क्लीन अभियान शुरू किया गया? तो देखिए जो आपका ये सेव ग्रीन स्टे क्लीन अभियान है इसको शुरू किया गया हाल ही में पश्चिम बंगाल राज्य में। और देखिए जो आपका ये सेव ग्रीन स्टे क्लीन अभियान है इसके तहत जो है पश्चिम बंगाल सरकार जो है ये हरियाली को बढ़ावा देने के लिए पूरे राज्य में एक लाख से अधिक पौधे वितरित करेगी। तो वितरित करने से काम नहीं चलेगा, इसको लगाना भी पड़ेगा। और देखिए अगर आप पश्चिम बंगाल से बिलोंग करते हैं तो आपको खुद अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए, आपको जो है खुद अपने आसपास जो है पौधे लगाने चाहिए। देखिए मैंने अभी हाल ही में खुद जो है डेढ़ सौ पौधे यानी टोटल एक सौ पचास पौधे लगाए बरसात के समय में अपने मकान के किनारे जो सड़कें हैं उन पर, ठीक है। तो आपसे भी निवेदन करूंगा आप एक सौ पचास मत लगाइए, कम से कम पंद्रह पेड़ जो है ज़रूर लगाइए अपने आसपास। तो आपको यहाँ पे अभी क्या रख, याद रखना है कि जो आपका सेव ग्रीन स्टे क्लीन अभियान है ये अभी हाल ही में पश्चिम बंगाल राज्य में शुरू किया गया है और इसके तहत जो है पश्चिम बंगाल की जो सरकार है ये हरियाली को बढ़ावा देने के लिए पूरे राज्य में जो है एक लाख से अधिक पौधे वितरित करेगी। और अब थोड़ा सा हम पश्चिम बंगाल के बारे में जान लेते हैं। देखिए पश्चिम बंगाल जो है यहाँ की मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं जगदीप धनखड़ और पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता।
आठवां प्रश्न है कि हाल ही में कितने राज्यों में पायलट आधार पर one nation one ration card योजना जो है इसको शुरू किया गया है? तो देखिए आपको बता दूं कि हाल ही में टोटल चार भारतीय राज्यों में जो है पायलट आधार पर जो है यानी कि प्रैक्टिकल के आधार पर जो है one nation one ration card योजना शुरू की गई है। और इसकी क्या खास बात है इसको आप ध्यान से सुनिएगा। देखिए सबसे पहले आपको बता दूं ये चार राज्य कौन से हैं जहां पर ये जो है one nation one ration card योजना शुरू की गई है। देखिए ये राज्य आपके हैं तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात। देखिए आपको बता दूं अगर आप one nation one ration card योजना का लाभ लेना चाहते हैं और अगर आप तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात से बिलोंग करते हैं तो आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, अपना जो राशन कार्ड है उसको आधार नंबर से अपने जो है लिंक करना पड़ेगा। और इसके बाद क्या होगा, अगर आपके पास ये खाद्य सुरक्षा राशन कार्ड है, ठीक है, तो आप जो है तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात से जो है आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जो भी राशन की दुकान है, मतलब किसी भी राशन की दुकान से सब्सिडी वाले चावल और गेहूँ खरीद सकते हैं, ठीक है। तो ये फ़ायदा है इस one nation one ration card योजना की। देखिए होता क्या था पहले कि आप जो है उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं और आप पैसे कमाने के लिए जो गुजरात चले गए हैं, ठीक है, तो आप अपने राशन कार्ड का यूज़ नहीं कर पाते थे, आपको जो है यहाँ पे फिर महंगे अनाज खरीदने पड़ते थे। लेकिन अब क्या होगा, आप अपने इस उत्तर प्रदेश वाले राशन कार्ड से जो है गुजरात में वहाँ पर जो है इसको आधार कार्ड से लिंक करके जो है मतलब इस राशन कार्ड को वहाँ पर जो है इस one nation one ration card योजना के तहत जो है जो आपका सब्सिडी वाला चावल और गेहूँ है इसको जो है खरीद सकते हैं। वहाँ की किसी भी जो कोटे की दुकान होती है, इसको हम कहते हैं राशन की दुकान, ठीक है, सरकारी राशन की दुकान, वहाँ से। और ये नौवां प्रश्न है कि विश्व BANK के 2018 के आंकड़ों के अनुसार भारत जो है ये वैश्विक जीडीपी रैंकिंग में किस स्थान पर आ गया है? तो देखिए विश्व BANK के 2018 के आंकड़ों के अनुसार जो है भारत जो है ये वैश्विक जीडीपी रैंकिंग में सातवें स्थान पर आ गया है, ठीक है। देखिए आपको बता दूं कि 2017 का जो आंकड़ा पिछले साल यानी कि 2018 में पेश किया गया था, तो इसमें जो है भारत छठवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरा था। लेकिन अब जो है थोड़ा सा दुख की बात है, भारत जो है सातवें स्थान पर आ गया इस बार। तो इसीलिए जो है ये प्रश्न एग्जाम में पूछा भी जाएगा, क्योंकि इस पर जो है काफ़ी विवाद होने वाला है, काफ़ी विपक्ष का हमला झेलना पड़ेगा अब जो वर्तमान सरकार है उसको। तो अभी आपको याद रखना है कि विश्व BANK के 2018 के आंकड़ों के अनुसार भारत जो है ये वैश्विक जीडीपी रैंकिंग में सातवें स्थान पर आ गया है। देखिए आपको बता दूं कि वर्तमान में जीडीपी के आधार पर जो है दुनिया की जो सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है आपकी जो है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका यानी कि अमेरिका है, और दूसरे स्थान पर चाइना है, तीसरे स्थान पर आपका जापान है, चौथे स्थान पर आपका जर्मनी है, पाँचवें स्थान पर आपका यूके है, छठे स्थान पर आपका फ्रांस है, और भारत जो है ये सातवें स्थान पर आ गया है। और बाकी आठवें स्थान पर आपको बता दूं कि आठवें स्थान पर इटली है, नौवें स्थान पर ब्राज़ील है, दसवें स्थान पर कनाडा है, ग्यारहवें स्थान पर रसिया है, बारहवें स्थान पर साउथ कोरिया है, तेरहवें स्थान पर ऑस्ट्रेलिया है और चौदहवें स्थान पर स्पेन है। तो देखिए ये बाकी मैंने आपको डिटेल जो है जो बताई है, ठीक है, ये जो है बस आप ऐसे दिमाग में बनाए रखा, लेकिन एक से सात तक रैंकिंग आपको याद रखनी है। एक से सात तक की रैंकिंग आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और ख़ास तौर से पहले स्थान पर कौन है, अमेरिका है, और भारत की रैंकिंग क्या है, सातवीं, ठीक है। बाकी आपको याद रखना है चाइना दूसरे, जापान तीसरे, जर्मनी चौथे, यूके पाँचवें और छठे स्थान पर आपका फ्रांस है, ठीक है, विश्व BANK के 2018 के आंकड़ों के अनुसार वैश्विक जीडीपी रैंकिंग में।
और अब थोड़ा सा हम बात करेंगे वर्ल्ड BANK यानी कि विश्व BANK के बारे में, जिसने ये आंकड़े प्रस्तुत किए हैं। देखिए विश्व BANK का मुख्यालय आपका वाशिंगटन डीसी यूएसए में स्थित है और विश्व BANK की स्थापना जो है ये जुलाई 1944 में की गई थी। दसवां प्रश्न है कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने वित्त वर्ष 2019-20 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि के अनुमान को 20 आधार अंकों की कटौती करके कितना कर दिया है? तो देखिए आपको बता दूं कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्रिसिल जो है इसने वित्त वर्ष 2019-20 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि के अनुमान को जो है 20 आधार अंकों की कटौती करके जो है अब 6.9 परसेंट कर दिया है। देखिए पहले इनका अनुमान जो है 7.1 प्रतिशत था, लेकिन इसमें जो है 20 बेसिस पॉइंट जो है यानी कि 20 आधार अंकों की कटौती की गई है, अब ये जो है 6.9 परसेंट हो गया है। देखिए वैसे तो मैक्सिमम लोगों ने अपने आंकड़ों में बताया कि भारत की जो सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर यानी कि जीडीपी ग्रोथ रहेगी 2019 के उन्नीस बीस के वित्तीय वर्ष में ये रहेगी सात प्रतिशत, ठीक है। लेकिन जो आपकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्रिसिल है इसने इसको और कम बताया है, इसने सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट कर दिया है इसको, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना है। और आपको देखिए क्रिसिल के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए जो आपका क्रिसिल है ये जो है ग्लोबल एनालिटिकल कंपनी है, ये जो है वैश्विक आंकड़े प्रस्तुत करती है जीडीपी से संबंधित, और वर्तमान में इसके सीईओ हैं आशु सुयस। और देखिए आपको बता दूं कि इसका मुख्यालय जो है मुंबई में ही स्थित है। और ग्यारहवां प्रश्न है कि प्रख्यात स्वतंत्रता सेनानी पिंगली वेंकैया की 143 जयंती जो है ये किस तिथि को मनाई गई? तो देखिए जो आपके पिंगली वेंकैया हैं इनकी जो है 143वीं जयंती जो है ये आपकी 2 अगस्त को मनाई गई है। और देखिए आपको बता दूं कि पिंगली वेंकैया कौन थे। देखिए पिंगली वेंकैया जो है स्वतंत्रता सेनानी और उस झंडे के डिजाइनर थे जिस पर जो है भारतीय राष्ट्रीय ध्वज आधारित था। देखिए इन्होंने एक जो है बेस तैयार किया था कि भारत, भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज होगा ये इस प्रकार का होगा, ठीक है। तो उसी बेस पर जो वर्तमान आपका जो राष्ट्रीय ध्वज है, ठीक है, इसको तैयार किया गया था। और देखिए पिंगली वेंकैया जो है इनका जन्म 2 अगस्त 1876 को जो है आंध्र प्रदेश के मछलीपट्टनम के पास हुआ था। तो पिंगली वेंकैया के बारे में ये इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। और अभी हाल में इनका जो है 2019 में 2 अगस्त 2019 को जो है 143 जयंती हमने मनाई। और बारहवां प्रश्न है कि हाल ही में किस आईआईटी के शोधकर्ताओं के द्वारा ठोस अपशिष्ट से ऊर्जा उत्पादन करने की तकनीकी विकसित की गई है? तो देखिए आपको बता दूं कि आईआईटी खड़गपुर के जो है शोधकर्ताओं ने अभी हाल ही में ठोस अपशिष्ट जो है ऊर्जा उत्पादन करने की तकनीकी विकसित की है। और देखिए इससे क्या होगा, जो नगर निगम के जो ठोस अपशिष्ट होते हैं, ठीक है, तो उनसे जो है अब क्या होगा, ऊर्जा उत्पन्न किया जा सकेगा, ठीक है, इस टेक्निक के द्वारा। और देखिए आपको बता दूं कि आईआईटी खड़गपुर की एक शोध टीम ने जो है एक ऐसी तकनीकी विकसित की है जो उच्च नमी वाली सामग्री से, जैसे कि आपके बता दिया, आपको बता दिया मैंने कि जो आपका म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है यानी कि नगर निगम के जो कचड़े वगैरह हैं नाली वाली की, ठीक है, तो इन उच्च नमी वाली सामग्री से और उनमें पाए जाने वाले ठोस अपशिष्ट जो है अब ऊर्जा उत्पन्न किया जा सकेगा। तो इस इन्फॉर्मेशन को आप याद रखेंगे। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर। अब हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन पे। देखिए आज की क्वेश्चन का पहला प्रश्न है कि entrepreneur of the year award 2019 से किसे सम्मानित किया गया है, इनका नाम बताइए कमेंट बॉक्स में।
और दूसरा प्रश्न है कि किस पूर्व क्रिकेटर को भारत गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, इनका नाम बताइए। देखिए भारत गौरव पुरस्कार जो है ये किसके द्वारा किसको दिया गया है, ये मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था, तो कल का वीडियो देख के इसको रिवाइज कर लीजिएगा। और पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में किस न्यूज़ चैनल को चैंपियंस ऑफ एम्पैथी अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो इस न्यूज़ चैनल का नाम बताइए। और चौथा प्रश्न है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस के अलावा जजों की संख्या जो है ये तीस से बढ़ाकर कितने किए जाने की मंजूरी दे दी है, इसका आंसर बताइए। और कल का वीडियो आप देख के जो है जरूरी रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि कल मैंने बहुत ही बेसिक चीज़ें आपको बताई थी इससे संबंधित। और पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में फीफा ने महिलाओं के अगले फुटबॉल विश्व कप में टीमों की संख्या को 24 से बढ़ाकर कितना करने की घोषणा की है, इसका आंसर बताइए जल्दी से। तो इसी के साथ आज का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। आप कल का वीडियो देखिए, इसको रिवाइज भी कर लीजिएगा और देखिए वीडियो को भी लाइक करके इसको शेयर कर देना है और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का अपडेट आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो करना चाहते हो तो इन सब की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पर क्लिक करके आप जो है इन सबको फॉलो कर सकते हैं। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you and have a nice day.